नमस्कार दोस्तों, good morning, welcome to the channel Banking Bandhu. हम आज आपके साथ डिस्कस करेंगे कि Bank Of India में रेट ऑफ इंटरेस्ट सारे लोन्स पे क्या चल रहा है। दोस्तों, latest rate of interest September 2021 में विद फेस्टिवल ऑफर। दोस्तों, त्योहारों का समय आ गया है, सारे बैंक्स ने अपने फेस्टिवल ऑफर निकाल दिए हैं। तो हम आपके साथ आज डिस्कस करेंगे कि कौन से बैंक में आपको सबसे अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Bank Of India के बारे में बात करेंगे। अगर आपको और किसी बैंक की जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को विजिट कीजिए, उस पे आपको सारे बैंक्स की जानकारी मिल जाएगी, अपडेटेड इंफॉर्मेशन। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि अच्छी वीडियोस आपसे मिस ना हो। हम आपके लिए ऐसी ही वीडियोस रोज अपने चैनल पर लेकर आते हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, Bank Of India जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देता है वो डिपेंड करता है आरबीएलआर पे, यानी रेपो बेस्ड लेंडिंग रेट। ये वो रेट होता है जिससे नीचे आपको बैंक लोन नहीं देगा। इस रेट ऑफ इंटरेस्ट से कम पे आपको लोन नहीं दिया जाएगा। आरबीएलआर Bank Of India का है 6.85%, यानी 6.85% से कम रेट ऑफ इंटरेस्ट में बैंक आपको लोन नहीं देगा। दोस्तों, Bank Of India ने यह अनाउंसमेंट की है कि फेस्टिवल ऑफर के तहत बहुत सारे कंसेशंस हैं। कंसेशंस यानी प्रोसेसिंग चार्जेस में कंसेशंस हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशंस हैं। सारी चीजें वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। 31/12/2021 यानी 31 दिसंबर 2021 तक कोई भी प्रोसेसिंग चार्जेस नहीं है Home Loan के ऊपर, car loan के ऊपर या फिर top up loan के ऊपर। ये फेस्टिवल ऑफर है Bank Of India का। अगर आप Bank Of India से car loan लेना चाहते हैं तो car loan का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 7.25% से स्टार्टिंग है। यहाँ हम स्टार्टिंग इसलिए बोल रहे हैं कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं बैंकों के वो प्योरली डिपेंड करते हैं आपके सिबिल स्कोर पे। आपका क्रेडिट स्कोर कितना अच्छा है, जितना अच्छा आपका क्रेडिट स्कोर होगा उतना ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक आपको ऑफर करेगा। तो Bank Of India का जो car loan है वो 7.25% से स्टार्टिंग है। car loan की अपडेटेड इंफॉर्मेशन, डिटेल्ड इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है Bank of India car loan FAQs। इस पे अलग से एक वीडियो हमने बनाई हुई है अपने चैनल पे, नीचे आपको लिंक दे दिया गया है। Used car loan, used car loan का मतलब होता है अगर आपको सेकंड हैंड कार खरीदनी है तो बैंक आपको उसके लिए भी लोन दे देगा। इसकी भी कंप्लीट अगर आपको इंफॉर्मेशन चाहिए तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, आप वहां जाके पूरी वीडियो अच्छे से डिटेल में देख सकते हैं।
दोस्तों Covid 19 personal loan 6.85% पे, कोविड के नाम पे बैंकों ने Personal Loan निकाले हुए हैं जो कि काफी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको मिल जाते हैं। नॉर्मली जो Personal Loan होते हैं वो 9 से 13-14% तक आपको मिलते हैं, लेकिन Covid 19 Personal Loan जो है वो 6.85% पे आपको मिल जाएगा Bank Of India से। इसकी भी वीडियो आपको नीचे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। Covid 19 Pension Loan, अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो आप Covid 19 Pension Loan ले सकते हैं, वो भी 6.85% पे आपको मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया गया है, कंप्लीट वीडियो विद एलिजिबिलिटी सब कुछ उस वीडियो में आपको मिल जाएगा। ध्यान देने वाली बातें ये हैं कि Home Loan, व्हीकल लोन और बाकी जितने भी तरह के Personal Loan हैं उसमें जो छूट बैंक दे रहा है वो सितंबर से शुरू हो गई है। बीच में बैंक ने बंद कर दी थी ये छूट देना, जैसे प्रोसेसिंग चार्जेस हमने आपको बताया, ये सब जो लोन से पहले के चार्जेस होते हैं बैंक ने वेव कर दिए हैं सितंबर से। तो आप अभी जाके अपना लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कम से कम 30-40 हजार का तो फर्क आ ही जाएगा। बात करते हैं बाकी लोन प्रोडक्ट्स की। प्रधानमंत्री कौशल ऋण योजना 7.35% से स्टार्टिंग है। Star holiday loan, Bank of India आपको छुट्टी पर जाने के लिए भी लोन देता है 11.35%। स्टार आईपीओ लोन, आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, यानी जब भी पहली बार किसी कंपनी के शेयर मार्केट में लॉन्च होते हैं उसे आईपीओ कहते हैं। उस आईपीओ में पैसा लगाना है अगर आपको, तो बैंक आपको 10.10% पे लोन दे देगा। Star earnest money deposit, earnest money deposit उस तरह की स्कीम्स होती हैं जिसमें आपको पहले पैसा लगाना पड़ता है, उसके बाद इंतजार करना होता है कि आपका नाम आएगा या नहीं आएगा। जैसे ग्रेटर नोएडा की कुछ स्कीमें हैं, उसमें आपको पहले पैसा लगाना पड़ता है। तो ये है स्टार अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट, इसके लिए आपको 6.85% से शुरू होगा rate of interest. Star reverse mortgage loan, reverse mortgage loan preferably होता है सीनियर सिटीजन्स के लिए जिनकी अब सोर्स ऑफ इनकम खत्म हो चुकी है। तो आपके पास अगर आपकी कोई प्रॉपर्टी है, आप उसको बैंक के पास रख सकते हैं, उसके अगेंस्ट बैंक आपको मंथली रेगुलर इनकम देना शुरू कर देगा। 9.95% रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा। Bank of India star home loan, star home loan जो है वो आपको 6.85 से 8.35% के बीच मिल जाएगा। जितना अच्छा सिबिल स्कोर उतना कम रेट ऑफ इंटरेस्ट। 675, 675 से अगर कम भी है आपका सिबिल, Bank Of India तब भी आपको लोन दे देगा। थोड़ा सा रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा होगा लेकिन आपको लोन मिल जाएगा। Bank Of India का Home Loan की भी एक डिटेल्ड वीडियो है दोस्तों, जिसमें ए टू जेड सारी बातें हमने डिस्कस की हैं, किसे मिलेगा, कैसे मिलेगा, कितना मिलेगा, सब कुछ उस वीडियो में है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है।
Star diamond home loan, ये diamond home loan normal home loan ही है, इसमें एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी होती है जिसे हम ओडी फैसिलिटी कहते हैं। प्लस ये उन लोगों के लिए है लोन अबव फाइव करोड़, पांच करोड़ से ऊपर का अगर आप लेते हैं लोन तो वो आता है आपका डायमंड Home Loan की कैटेगरी में। 6.85% से इसकी स्टार्टिंग है, प्योरली सिबिल बेस्ड होता है। Star smart home loan, smart home loan में आपको ओडी फैसिलिटी मिलेगी, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिलेगी, यानी जितना लोन का पैसा आप यूज करेंगे सिर्फ उतने पैसे पे ही आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है, इंटरेस्ट पेमेंट करना होगा, सिर्फ उतने पैसे पे जितना कि लोन आप यूज कर रहे हैं। स्टार्टिंग 6.85% से है, सिबिल बेस्ड रहता है। Top up home loan scheme, दोस्तों top up home loan scheme सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए होती है जो एग्जिस्टिंग Home Loan कस्टमर हैं बैंक के। अगर आप एग्जिस्टिंग Home Loan कस्टमर हैं बैंक के तो आपको बैंक टॉप अप ऑफर कर सकती है, यानी आपको कुछ और पैसे की रिक्वायरमेंट है पढ़ाई के लिए, मेडिकल इमरजेंसी के लिए, इस तरह का अगर आपको कोई काम है तो top up Home Loan आप ले सकते हैं। 0.5% इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट अबव रहेगा Home Loan से, यानी सपोज आपका Home Loan जो है वो अगर 8% पे चल रहा है तो top up Home Loan आपको 8.5% पे मिल जाएगा। इसकी अलग से वीडियो भी है, डिटेल्ड वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया गया है। Top up Home Loan, ये देखिए इसकी ये इतनी सारी चीजें जो हैं, एलिजिबिलिटी, पर्पस, मैक्सिमम टेन्योर, सब कुछ हमने डिस्कस किया हुआ है, जो अलग से वीडियो बनी हुई है top up loan की, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है। Bank of India star personal loan, personal loan जैसे कि आपको हमने बताया आप किसी भी काम के लिए ले सकते हैं, जैसे पढ़ाई का खर्चा है, मेडिकल इमरजेंसी है, घर में किसी की शादी है, बस कोई भी ऐसा काम ना हो जो कि इलीगल हो, बाकी आप किसी भी काम के लिए ले सकते हैं। 10.35% से 12.35% के बीच आपको मिल जाएगा। अगर आप प्रेजेंट में लोन लेना चाहते हैं तो दोस्तों Covid 19 Personal Loan के लिए आप अप्लाई करें, क्योंकि वो आपको 6.85% पे मिल जाएगा। देखिए 6.85 और 10.35 में कितना अंतर है, लगभग साढ़े तीन चार परसेंट का अंतर है। तो इस, इसका आप फायदा उठा सकते हैं, Covid 19 Personal Loan के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। Covid 19 Pensioner Loan, तो वैसे जो नॉर्मल पेंशन लोन होता है वो 9.35% से आपको मिल सकता है Bank Of India में। इस टाइम पे जैसे कि हमने आपको बताया कि Covid 19 के नाम पे अगर आप पेंशन लोन लेते हैं तो आपको 6.85% पे मिल जाएगा। ये वीडियोस भी डिटेल में हमने अपने चैनल पर बनाई हुई है, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है। Bank of India loan against property, loan against property का साफ मतलब है कि आपके पास आपकी खुद की प्रॉपर्टी है, वो चाहे कमर्शियल हो, रेजिडेंशियल हो, किसी भी तरह की प्रॉपर्टी आप बैंक के पास उसको गिरवी रखिए, बैंक उसके अगेंस्ट आपको लोन दे देगा। 8.85% से इसकी स्टार्टिंग थी।
8.85% से स्टार्टिंग है, आपको साढ़े सात करोड़ तक का लोन इसके अगेंस्ट मिल सकता है। पहले ये पाँच करोड़ था, अब साढ़े सात करोड़ तक का मिल सकता है। Bank Of India का एक लोन है जो कि स्पेशली डॉक्टर्स के लिए डिजाइन किया गया है। अगर आप डॉक्टर हैं और Bank Of India से लोन लेना चाहते हैं, Personal Loan की बात अगर आप करें, फुली सिक्योर्ड है अगर आपका Personal Loan, यानी आप Personal Loan जब ले रहे हैं तो उसके अगेंस्ट बैंक को कोई सिक्योरिटी दे रहे हैं तो 8.85% पे मिल जाएगा। अगर बिना किसी सिक्योरिटी के ले रहे हैं तो 9.85% पे। अगर आप डॉक्टर हैं, आपको car loan चाहिए तो 7.15% पे आपको car loan मिल जाएगा। बात करते हैं Bank Of India में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना एक सरकारी स्कीम है। इसके तहत तीन तरीके से आपको लोन मिल सकता है, शिशु, तरुण और किशोर। जो शिशु लोन है वो पचास हजार तक होता है, तरुण जो है पचास हजार से पांच लाख होता है और किशोर जो है वो पांच लाख से दस लाख, तो यानी मैक्सिमम दस लाख तक का लोन आपको मिल जाएगा। 9.65% से स्टार्टिंग रहती है। मुद्रा योजना के तहत जो आपको लोन मिलता है वो आपको अपना बिजनेस करने के लिए या बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, उसकी एक्टिविटीज को कंटिन्यू करने के लिए मिलता है। Bank of India gold loan, जो Bank Of India का गोल्ड लोन है वो 7.3% से इसकी स्टार्टिंग है और 8.95% तक आपको मिल सकता है। ये सबसे आसान लोन होता है जो सबसे जल्दी हो जाता है दोस्तों। आपको बस अपना सोना लेके बैंक में जाना है और उतना ही टाइम बैंक लेगा जितना आपके गोल्ड की वैल्यूएशन में टाइम लग रहा है। वैल्यूएशन का मतलब बैंक ये देखेगा कि आपका जो सोना है वो कितना प्योर है, उसमें जितना टाइम जाता है बस आपको उतना ही लोन लेने में टाइम लगेगा, बाकी डिसबर्समेंट बहुत आसानी से इसका हो जाता है। गोल्ड लोन की अलग से वीडियो है, डिटेल्ड वीडियो है कि कैसे मिल सकता है आपको, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है। Bank of India star education loan, education loan आठ पचपन से नौ पैंतीस, eight point five five percent to nine point three five percent आपको Bank Of India से मिल जाएगा। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो डिपेंड करता है कि आपने पढ़ाई कहाँ से करनी है, भारत में रह के करनी है, विदेश जाके पढ़ाई करनी है। अगर भारत में रह के करनी है तो कौन से कॉलेज से आप कर रहे हैं, आईआईटी, आईआईएम, एम्स ऐसे कॉलेजेस से कर रहे हैं, डिस्टेंस लर्निंग कोर्स कर रहे हैं, इन सब चीज़ों पे डिपेंड करेगा आपका education loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट। दोस्तों education loan के लिए कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे प्रोसेस होगा, क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, इस पे हमने अलग से वीडियो बना रखी है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है। Bank of India star education loan. उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। अपने बाकी दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कीजिएगा ताकि लोग इसका फायदा उठा सके। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।